हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Edu Abode में। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अगर आप हमारे इस चैनल Edu Abode को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, like करिएगा और शेयर जरूर करिएगा ताकि जो नॉलेज है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड हो सके। अगर आप हमारे इस चैनल को फेसबुक पर देख रहे हैं पेज को, तो हमारे फेसबुक पेज Edu Abode को like करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, बताइएगा कि हमारी वीडियोस कैसी लगी हैं। और आशा करता हूं आपने इससे पहले की जो दोनों वीडियो चैप्टर 1 और चैप्टर 2 जो क्लास 6 की है NCERT Geography की, आपने वो देख ली हो। अगर अभी तक वह आपने वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाइएगा और उन दोनों वीडियोस को देखिएगा। वो दोनों वीडियोस देखने के बाद आपको बहुत अच्छे से ये जो चैप्टर्स हैं कहीं ना कहीं बहुत उसकी जो चीज़ें हैं वो वहाँ पर क्लियर हो चुकी हैं। और अब हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 3 क्लास 6 का, जिसका नाम है Motion of the Earth. क्या नाम है? Motion of the Earth. There are two motion of the earth. Earth के दो मोशन होते हैं, कौन कौन से? एक होता है रोटेशन और एक होता है रेवोल्यूशन। रोटेशन और रेवोल्यूशन। जो हमारा रोटेशन है उसको हम क्या बोलते हैं? परिभ्रमण बोलते हैं। रोटेशन आप समझिएगा, ये हमारी अर्थ है, अर्थ अपने ही axis पे घूम रही है, अपने ही axis पे जो है घूम रही है, तो इसको ही क्या बोलेंगे? रोटेशन बोलेंगे। रेवोल्यूशन है, रेवोल्यूशन को परिक्रमण बोलते हैं हिंदी में। अब मानिए ये हमारा अर्थ है, ये हमारी अर्थ, ओ सॉरी, ये सन है आपका येलो वाला और ये आपका व्हाइट अर्थ है। अर्थ सन के एक फिक्स्ड पाथ में घूमता है, राउंड अराउंड घूमता है इसके, तो इसी को क्या बोलेंगे? रेवोल्यूशन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रेवोल्यूशन। यानी अर्थ मानिएगा यहां से चला, ऐसे घूम के आया और यहां पे आया, यहां तक आया, तो ये क्या हो गया? एक रेवोल्यूशन हो गया। इसको ही हम रेवोल्यूशन और रोटेशन बोलते हैं। देखिए जैसे अभी हमने समझा Motion of the Earth, दो मोशन होते हैं, कौन कौन से? रोटेशन और रेवोल्यूशन। ये हमने समझ लिया। Rotation is the movement of the earth on its axis, revolution it is the movement of the earth around the sun in a fixed path और ऑर्बिट। अब हम आ जाते हैं अगले पे, उसका है हेडिंग जो है inclination of earth's axis and the orbital plane. The earth is inclined at an angle of 23.5 degree on its axis. Earth जो है हमारे अपने ही अक्ष पे कितना झुकी हुई है? 23.5 डिग्री झुकी हुई है। Axis is the imaginary line which passes through the earth in the north और साउथ डायरेक्शन। अब axis है, axis क्या है? वो इमेजिनरी लाइन है। ये आप देखिए, मैं ग्रीन से मार्क करता हूं इसको, आप समझिएगा कि axis क्या है। axis ये है, ये वाला जो ये है लाइन, इसको क्या बोलेंगे? axis जो ग्रीन मार्क से किया है, ये लाइन यहाँ से नॉर्थ से लेके साउथ पोल तक जा रही है, इस यही इमेजिनरी लाइन है, इसे ही axis बोलेंगे। वास्तविक जो हमारी पृथ्वी है वहां पे ऐसा कोई भी इमेजिनरी लाइन नहीं है। ये हमने ग्लोब पर समझने के लिए अर्थ को इसको ड्रॉ किया है। जो एक ऊपर वाला हिस्सा जो है, Equator के ऊपर वाला हिस्से को हम नॉर्थ पोल, नीचे वाले हिस्से को हम क्या साउथ पोल बोलते हैं।
The angle between the axis and the orbital plane is 66 and half degree. अब जो, अब ये इमेजिनरी लाइन है ना, axis है, याद रखिएगा ये axis और ऑर्बिटल प्लेन के बीच का जो एंगल बनता है वो 66 एंड हाफ डिग्री बनता है, यानी साढ़े छियासठ डिग्री बनता है। The plane form by the orbit is called orbital plane. और जो ऑर्बिट है वो जो प्लेन फॉर्म करता है ऑर्बिट, उसको क्या बोलते हैं? Orbital plane. The shape of orbit is elliptical, और, अ, ऑर्बिट का शेप क्या है? एलिप्टिकल पाथ, एलिप्टिकल सॉरी है। अब आ जाते हैं हम रोटेशन पे। रोटेशन का मतलब परिभ्रमण। परिभ्रमण हम किसको कहेंगे? It is also called earth day और daily motion of the earth. Rotation को क्या बोलते हैं? अर्थ डे भी बोलते हैं और daily motion of the earth भी बोलते हैं। The earth rotate from west to east. जो हमारी अर्थ है वो कैसे रोटेट करती है? वेस्ट टू ईस्ट, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर करती है। It takes 23 hours 56 minute and 4 second about 24 hour to complete one rotation on its axis. और हमारी जो पृथ्वी है उसे अपने ही अक्ष पे घूमने में, axis पे घूमने पे, एक रोटेशन कंप्लीट करने पे क-, करते वक्त कितना समय लगता है? 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकंड का समय लगता है अपने ही अक्ष पे पृथ्वी को एक चक्कर लगाने पे। The earth, the rotation of the earth causes day and night, बहुत है, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा कि रोटेशन के कारण हमारा दिन और रात होता है। क्या होता है? डे एंड नाइट किसके कारण होती है? हमारी रोटेशन के कारण होती है। As the earth is spherical in shape, hence only one half of its get light from the sun at a time. अब जैसा हमारा जो अर्थ है वो स्फेरिकल शेप में है, इसी के कारण हमारे पृथ्वी के एक भाग पे लाइट पड़ती है, एक टाइम पे नहीं पड़ती है। जिस पार्ट पे लाइट पड़ती है एक समय पे, उस पार्ट को हम पृथ्वी के डे बोलते हैं, और जिस पार्ट पे पृथ्वी के लाइट नहीं पहुँचती है, सन की लाइट जो रेज है जो नहीं पहुँचती है, उसको क्या बोलते हैं हम? नाइट बोलते हैं, यानी रात्रि बोलते हैं। The circle divide the day and night is called the circle of illumination. बहुत अच्छे से देखिए, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या किसे कहते हैं? वो सर्कल ग्लोब पे ऐसा बिल्कुल भी रियल पृथ्वी पे ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने ग्लोब पे समझने के लिए दिन और रात को कि कहाँ दिन हो रहा है, कहाँ रा-, हो, रात हो रही है, इसके लिए हमने एक सर्कल डिवाइड किया है जो इन दोनों को बताने में मदद करता है, उसको ही सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बोलते हैं, यानी प्रकाश वृत्त भी उसे बोलते हैं। अब आप ये देखिए, एक left hand side right night दिख रहा है और डे दिख रहा है। अब नाइट और डे को जो डिवाइड करती है लाइन, सर्कल जो डिवाइड करता है सॉरी, उसको क्या बोलते हैं? Circle of illumination. बस यही जो सर्कल है जो ग्रीन ग्रीन से मैं कर, कर रहा हूं, इसको ही क्या बोलेंगे? सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बोलेंगे। यानी कि वो हमें ये बता रहा है कि एक पार्ट में दिन हो रहा है, एक पार्ट में रात हो रही है, तो वो सर्कल डिवाइड कर रहा है डे और नाइट को, उसको ही सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन यानी प्रकाश वृत्त बोलेंगे।
If earth will not rotate then one part will have continuously day and the other part will have continuously night. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्वेश्चंस भी समझिएगा कि अगर मानिएगा हमारा अर्थ जो है वो रोटेट ही ना करे तो क्या होगा। जब हमारा अर्थ रोटेट नहीं करेगा तो एक हिस्सा अर्थ का परमानेंट, परमानेंट ही क्या रहेगा, उजाला रहेगा, और दूसरे हिस्से पे अर्थ के क्या रहेगा, अंधेरा रहेगा। जिस जगह ज्यादा सूरज की किरणें परमानेंट पड़ती रहेंगी तो टेम्परेचर हाई होगा, वहां पे बहुत सारे जो, अ, आपके फ्लोरा और फोना है वो नहीं भी जीवित भी नहीं रह सकते, क्योंकि कुछ फ्लोरा और फोना को इतना हाई टेम्परेचर नहीं चाहिए, किसी को लो चाहिए। तो हमारी लाइफ जो है वो भी पॉसिबल नहीं होगी, हमारी भी लाइफ पॉसिबल नहीं होगी, वेजिटेशंस भी नहीं होंगे वहां पे, एनिमल्स की जो लाइफ है वो भी नहीं होंगी। अब जैसे सपोज करिए कि पोलर बियर मिलते हैं हमारे नॉर्थ, मतलब जो आपका सॉरी क्या होता है उसको क्या कहते हैं आपका पहाड़ी एरिया में, या फिर जहां पे बर्फ ज्यादा पड़ती है वहां पे पोलर बियर मिलते हैं। अगर परमानेंट ही एक जगह रहेगा सूरज तो वहां पे पोलर बियर वगैरह कैसे मिलेंगे, उस जगह पे तो नहीं मिलेंगे जहां नाइट हो रही है, शायद वहां पे वो जानवर, वहां पोलर बियर वगैरह वहां पे मिल जाए आपको, और दूसरे हिस्से में जहां पे डे हो रहा है परमानेंट वहां पे नहीं मिलेंगे। ये रोटेशन है। अब आ जाते हैं हम रेवोल्यूशन पे। रेवोल्यूशन क्या है? रेवोल्यूशन को क्या बोलते हैं हम, हिंदी में बोलते हैं परिक्रमण भी बोलते हैं रेवोल्यूशन को। The movement of earth around the sun is in elliptical path is called revolution. बस वही आपने जो अभी पढ़ा रेवोल्यूशन किसे कहते हैं कि सन एक अपने फिक्स पाथ में चक्कर लगा रहा है, अर्थ जो है सन के चक्कर लगा रहा है फिक्स्ड पाथ में, उसको ही हम रेवोल्यूशन बोलेंगे। अर्थ को एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में कितना समय लगता है? 365 days 5 hour 45 minutes and 48 seconds, यानी कि 365 दिन 5 घंटे 45 मिनट और अट्ठा, सॉरी, 48 सेकंड लगभग लगते हैं। Every fourth year one day is added in the month of February making it of 29 days and that year has 366 days and is called a leap year. अब देखिए हर चार साल बाद, हर चार साल बाद हमारे फरवरी के महीने में क्या हो जाता है, 29 डेज हो जाते हैं। जिस दिन ये 29 डेज होते हैं उस ईयर में, पूरे ईयर में 366 डेज होते हैं। जिस दिन, जिस ईयर में ये 366 डेज होते हैं उसे ही क्या बोलते हैं, लीप ईयर बोला जाता है। याद रखिए लीप ईयर किसे बोलते हैं। देखिए हर चार साल बाद एक ऐसी सिचुएशन आती है कि फरवरी का जो महीना है उसमें 29 दिन हो जाते हैं। जिस महीने में, जिस साल में फरवरी के 29 दिन होते हैं उस दिन, उस पूरे साल में 366 दिन रहते हैं, और यही जो दिन है 366 दिन जो साल में रहते हैं उसी साल को क्या बोलते हैं हम, लीप ईयर बोलते हैं। अब एक, अ, क्वेश्चन, क्वेश्चन तो नहीं, एक कॉन्सेप्ट है इक्विनॉक्स, कि इक्विनॉक्स किसे कहेंगे। बहुत इजी है, बहुत सिंपल से समझिएगा। इक्विनॉक्स की सिचुएशन दो बार होती है साल में, एक तो 21 मार्च को होगी और एक 23 सितंबर को होगी, यानी 21 मार्च और 23 मार्च को इक्विनॉक्स की सिचुएशन अकर होगी।
On this day rays of sun fall directly on the equator. इस समय जो सन की रेज है डायरेक्टली Equator पे फॉल करती हैं, मतलब गिरती हैं। On this day day and night are equal. इस दिन दिन और रात क्या होता है, equal होता है। 21 मार्च को स्प्रिंग इक्विनॉक्स होगा, कहां पे, northern hemisphere में, यानी उत्तरी गोलार्ध में स्प्रिंग इक्विनॉक्स होगा 21 मार्च को। और 21 मार्च को ही सदर्न hemisphere में क्या होगा, autumn इक्विनॉक्स होगा। अब 23 सितंबर को सिचुएशन रिवर्स हो जाएगी। northern hemisphere यानी उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, autumn इक्विनॉक्स होगा, और स्प्रिंग इक्विनॉक्स कहां होगा, सदर्न hemisphere यानी कि उत-, दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, स्प्रिंग इक्विनॉक्स होगा। अब डायग्राम की मदद से समझिएगा आप, ये इक्विनॉक्स को हम कोशिश करते हैं डायग्राम से समझने की। देखिए ये आपका अर्थ है, ठीक है, ये आपका Equator हो गया, ये लाइन जो है वो Equator होगी। अब यहां पे सन की रेज पड़ती हैं इस तरीके से पूरी, यहां पूरी पर मतलब पूरा का पूरा जो सन की रेज है डायरेक्ट यहां पे फॉल करती हैं साल में दो बार। कब कब, एक तो 21 मार्च को और दूसरा 23 सितंबर को। याद रखिएगा कि दो बार साल में ऐसा होता है जब सूरज की किरणें Equator पे पूर्ण रूप से पड़ती है। जिस दिन ये Equator की, सॉरी, सूरज की किरणें Equator पे डायरेक्ट पड़ते हैं उसको ही इक्विनॉक्स बोलते हैं। बस इतना सा कॉन्सेप्ट है इक्विनॉक्स का। अब हम आ जाते हैं सॉल्स्टिस पे। सॉल्स्टिस किसे कहेंगे और सॉल्स्टिस होता क्या है, अब इसके बारे में हम थोड़ा समझते हैं। देखिए सॉल्स्टिस कब होता है, साल में दो बार आएगा, एक तो 21 जून और एक 22 दिसंबर को। कब, 21 जून, 21 जून एंड 22 दिसंबर, यानी 22 दिसंबर को होगा ये सिचुएशन। दो बार कब होगी। और इसमें क्या होता है कि जो सन है वो Equator से मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहता है, ठीक है, sun maximum distance from equator, equator से मैक्सिमम डिस्टेंस पे रहता है सन, उसी को क्या बोलते हैं हम, सॉल्स्टिस बोलते हैं। When the sun shine directly on the Tropic of Cancer and और Tropic of Capricorn is called solstice, यानी कि जब सूरज की किरणें डायरेक्ट tropic of Cancer यानी कर्क रेखा पर और tropic of Capricorn यानी मकर रेखा पर सीधी पड़ेंगी उसको ही हम सॉल्स्टिस बोलते हैं, यानी संक्रांति भी बोलते हैं उसको। The solstice occur twice each year, हर साल दो बार आता है सॉल्स्टिस, एक 21 जून को समर सॉल्स्टिस, 22 दिसंबर को winter सॉल्स्टिस। अभी हम थोड़ा सा इसको आगे डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करेंगे समर और winter सॉल्स्टिस को। अभी पहले पढ़ते हैं समर सॉल्स्टिस क्या होता है। When sun rays fall directly on tropic of Cancer it is called summer solstice in the northern hemisphere. अब आप देखिएगा कि समर सॉल्स्टिस उसे कहेंगे जब सूरज की किरणें हैं डायरेक्ट tropic of Cancer पे पड़ेंगी northern hemisphere पे, तो वहां पे क्या होगा, <clears throat> समर सॉल्स्टिस होगा northern hemisphere यानी उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, समर सॉल्स्टिस होगा।
अब आते हैं this occur twenty first June, और ये कब होगा? ट्वेंटी फर्स्ट जून को होगा। On this day the northern hemisphere has longest day and shortest night, और इस दिन यानी इक्कीस जून को लॉन्गेस्ट डे और शॉर्टेस्ट नाइट होगी कहाँ पे? northern hemisphere यानी उत्तरी गोलार्ध में। और ट्वेंटी फर्स्ट जून को ही हम इंटरनेशनल योगा डे भी मनाते हैं। At this time the northern hemisphere has summer season, और इस समय उत्तरी गोलार्ध में summer का सीजन रहेगा। अब winter सॉल्स्टिस क्या, पहले हम इसको डायग्राम में summer सॉल्स्टिस को समझते हैं कि summer सॉल्स्टिस क्या है। देखिए आपका ये अर्थ हो गया, ये Equator हो गया, ठीक है, ये आपका northern hemisphere में हो गया tropic of Cancer twenty three and half degree पे, और साढ़े छियासठ डिग्री northern hemisphere पे ही हो गया आर्टिक सर्कल, और ये नाइन्टी डिग्री पे तो आपका नॉर्थ पोल है ही है। अब Equator के नीचे यानी सदर्न hemisphere में चलते हैं, क्या रहेगा वहां पे हिसाब किताब क्या रहेगा। देखिए twenty three and half degree south में tropic of Capricorn रहेगा, और साढ़े छियासठ डिग्री यानी sixty six and half degree पे एंटार्क्टिक सर्कल रहेगा, और नाइन्टी डिग्री पे आपका साउथ पोल रहेगा। अब हमारा ये सन है, ये ट्वेंटी फर्स्ट जून की बात कर रहे हैं हम, twenty first June summer solstice northern hemisphere में होगा। कहाँ पे होगा? northern hemisphere में होगा। सन है ये हमारा, सन की जो रेज हैं वो डायरेक्टली कहाँ पड़ेंगी? tropic of Cancer पे पड़ेंगी उस दिन इक्कीस जून को डायरेक्ट पड़ेंगी। और मैक्सिमम इसकी रेज, सन की रेज कहाँ तक जाएंगी? मैक्सिमम सन की जो रेज हैं वो जाएंगी ट्रॉपिक, एंटार्क्टिक सर्कल तक जाएंगी बस। कहाँ से स्टार्ट होंगी? tropic of Cancer पे तो डायरेक्ट फॉल होंगी, और मैक्सिमम कहाँ तक ट्रेवल करेंगी वो आपका एंटार्क्टिक सर्कल तक आपका ज्यादा से ज्यादा ट्रेवल करेंगी, उसके आगे नहीं जाएंगी रेज। तो जो एरिया आर्टिक सर्कल के आगे का एरिया जितना भी है, यानी sixty six and half degree south से लेके नाइन्टी डिग्री साउथ तक का जो एरिया हो सदर्न hemisphere का, वो वहां पे हमेशा ही सिक्स मंथ क्या रहेगा, नाइट रहेगी। क्यों? क्योंकि वहां पे सन की जो रेज हैं वो फॉल ही नहीं करेंगी उसके आगे, तो वहां पे छह महीने क्या रहेगा, अंधेरा रहेगा, वहां धूप ही नहीं निकलेगी। और इक्कीस जून को northern hemisphere में वहां तक तो धूप जाएगी, तो यानी वहां पे क्या रहेंगी, सूरज की किरणें छह महीने तक रहेंगी, सिक्स मंथ तक यहाँ पे रहेंगी। सिक्स मंथ तक <clears throat> northern hemisphere में यहाँ पे सूरज की जो किरणें रहेंगी। पर जो tropic of Cancer से ऊपर जाएंगे तो वहां पे जो रेज है वो तिरछी हो जाएंगी, तो रेज, सन की जो रेज की हीट है वो वीक हो जाएगी, इतनी जितनी tropic of Cancer पे पहुंच रही है उससे ज्यादा वहां नॉर्थ पोल पे उतनी नहीं पहुंचेंगी, पहुंचेंगी पर वो बहुत ही कम रेज में कम ही पहुंचेंगी। ये तो आपका हुआ क्या, summer सॉल्स्टिस की बात करी हमने। अब हम करते हैं winter सॉल्स्टिस की भी बात।
चलिए अब हम करते हैं winter सॉल्स्टिस के, winter सॉल्स्टिस किसे कहेंगे। देखिए winter solstice when the sun rays fall directly on tropic of Cancer, कहां पे पड़ेंगी हमारी? डायरेक्टली tropic of Cancer पे पड़ेंगी, ये रहा tropic of Cancer पे पड़ेंगी, उसको क्या बोलना northern hemisphere में, तो क्या होगा वहां पे? winter होगा। और ये कब होगा winter सॉल्स्टिस? ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को। On this day the southern hemisphere has longest day and shortest night. और इसी दिन बाईस दिसंबर को सदर्न hemisphere में दिन लंबे होंगे और रातें छोटी होंगी। और सदर्न hemisphere में सीजन क्या होगा? summer का सीजन होगा बाईस दिसंबर को। इसी कारणवश ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और अर्जेंटीना में क्रिसमस जो है वो summer में सेलिब्रेट होता है। उसके पीछे का क्या कारण है? winter सॉल्स्टिस है, जिसके पीछे का कारण कि ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और अर्जेंटीना वगैरह देश जो है वहां पे क्रिसमस जो है वो summer के महीने में आता है। हमारे यहाँ जैसे हम india में है तो हमारे यहाँ winter में आएगा। अब हम थोड़ा सा winter सॉल्स्टिस भी समझते हैं कि winter सॉल्स्टिस किसे कहेंगे और winter सॉल्स्टिस में क्या रहता है, अब हम समझते हैं। देखिएगा ये earth है, ये फिर से Equator हमने ड्रॉ किया, ये आपका tropic of Cancer, ये आपका आर्टिक सर्कल और ये आपका north pole. Same as it is south में आते हैं हम Equator के, तो tropic of Capricorn, उसके बाद एंटार्क्टिक सर्कल, अब इसके बाद ये साउथ पोल। अब जो सन की रेज हैं वो कहां पे पड़ेंगी? <clears throat> आपका सन की जो रेज है, ये मानिएगा ये सन है, सन की जो रेज है डायरेक्टली कहां पे पड़ेंगी? <clears throat> आपका tropic of Capricorn पे डायरेक्टली पड़ी, ये डायरेक्टली पड़ी आपकी tropic of Capricorn पे। और मैक्सिमम कहां तक जाएंगी? इसकी रेज मैक्सिमम आर्टिक सर्कल तक जाएंगी। कहां तक जाएंगी? मैक्सिमम आर्टिक सर्कल तक रेज है जो सन की जाएंगी। आर्टिक सर्कल के ऊपर सन की रेज नहीं जाएंगी। इसी कारणवश आर्टिक सर्कल और नॉर्थ पोल के बीच का एरिया सिक्स मंथ अब क्या रहेगा? नाइट रहेगी, यहाँ पे दिन नहीं रहेगा। ये हम बात कर रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर winter सॉल्स्टिस की, ठीक है। winter सॉल्स्टिस कहाँ हो रहा है? हमारे northern hemisphere में हो रहा है। और इस समय बाईस जून, बाईस दिसंबर को हमारा summer सॉल्स्टिस कहाँ हो रहा है? क्या tropic of Capricorn के पास हो रहा है। अब जब इसकी सन की रेज यहां तक ही पहुंच पाएंगी तो northern hemisphere की जो नॉर्थ पोल आर्टिक सर्कल के बीच का एरिया छह महीना रात रहेगी, और जो रेज है सन की वो साउथ hemisphere तक, सदर्न hemisphere तक पहुंचेंगी, पर वीक हो जाएंगी वहां पे जाकर, क्योंकि तिरछाई के कारण जो हमारा रेज है वो तिरछी जाएंगी, क्योंकि हमारी पृथ्वी झुकी हुई है, इसके कारण यहाँ पे डायरेक्ट फॉल नहीं होंगी। तो यहाँ पे आर्टिक एंटार्क्टिक सर्कल और साउथ पोल के बीच का रीजन छह मंथ वहां पे क्या रहेगा, अब डे रहेगा छह महीने। तो आशा करता हूं आप winter सॉल्स्टिस और summer सॉल्स्टिस बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे।
इस दिन 22 दिसंबर को याद रखिएगा कि दिन जो है सदर्न hemisphere में बड़ा रहेगा, रात छोटी रहेंगी, और यही सिचुएशन रिवर्स हो जाएगी northern hemisphere में, वहां पे दिन छोटा होगा, रातें लंबी हो जाएंगी। अब आप ये थोड़ा सा, ये हमने पहले भी समझ चुके हैं, पर फिर भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं, समझ लेते हैं हम इसे। अब हम बात करते हैं ट्वेंटी फर्स्ट जून से बात करते हैं, northern hemisphere में सीजन का होगा, summer का सीजन होगा, जैसे हमने पढ़ा, क्योंकि summer सॉल्स्टिस की वजह से वहां पे क्या होगा, सीजन जो है summer का होगा northern hemisphere में। पर सदर्न hemisphere में इसका विपरीत होगा, क्या रहेगा वहां पे, इसका विपरीत सिचुएशन विपरीत रहेगी। अभी इक्कीस जून से स्टार्ट करते हैं। अब हम चलते हैं, फिर हमारा जो अर्थ, अर्थ है वो आ जाता है ट्वेंटी थर्ड सितंबर, यानी इक्विनॉक्स वाले दिन। ट्वेंटी थर्ड सितंबर को क्या होगा, इक्विनॉक्स होगा। इक्विनॉक्स का मतलब क्या है कि जो सन की रेज है डायरेक्टली Equator पे फॉल करेंगी, तो Equator पे जब फॉल करेंगी तो यहाँ पे बारह घंटे का दिन और बारह घंटे की रात होगी। तेईस सितंबर को autumn का सीजन होगा northern hemisphere में, तो सदर्न hemisphere में spring का सीजन होगा, याद रखिएगा। अब आ जाते हैं बाईस दिसंबर में। बाईस दिसंबर की जो <clears throat> बात है, सदर्न hemisphere में क्या रहेगा, summer रहेगा, पर northern hemisphere में क्या रहेगा, winter, याद रखिएगा। अब इक्कीस मार्च में आ जाते हैं। इक्कीस मार्च का जो दिन है वो फिर से क्या होगा, इक्विनॉक्स होगा। इक्विनॉक्स मतलब जो सन की रेज है डायरेक्टली Equator पे फॉल करेंगी। जब सन की रेज डायरेक्टली Equator पे फॉल करेंगी तो दिन वहां पे equal होगा, यानी बारह घंटे की रात तो बारह घंटे का ही दिन होगा। और northern hemisphere में इस समय spring का सीजन होगा, तो सदर्न hemisphere में कौन सा सीजन होगा, autumn का सीजन होगा। ये हम पहले भी कर चुके हैं। आशा करता हूं ये आपको बहुत अच्छे से समझ आया हो, और आप इस वीडियो को अगर आपको समझ नहीं आएगा तो एक नहीं दो बार उसको देखिएगा और ज़्यादा अच्छे से अच्छे समझिएगा, क्योंकि geography जो सब्जेक्ट है वो रटने का नहीं है, उसे समझा ही जा सकता है, तभी आपके वो दिमाग में घुसेगा। रट के कभी भी geography नहीं पढ़ी जा सकती है, कोई भी सब्जेक्ट रट के पढ़ा ही नहीं जा सकता है। पर खासतौर पर geography क्या है कि समझने वाला सब्जेक्ट है, वो रटने वाला बिल्कुल भी नहीं है। तो कोशिश करिएगा कि इसके कॉन्सेप्ट को समझिएगा। जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आपको बहुत अच्छे से आगे आने वाली चीजें जो बहुत अच्छे से क्लियरली समझ आएंगी। अगर आप रटेंगे तो वो बिल्कुल भी समझ नहीं आएंगी कि, और हमने बहुत अच्छे से समझाने की इसमें कोशिश भी करी है, आशा करिए हमने कोशिश करी है कि हम अच्छे से समझा पाए हों। तो जैसा कि अब हम हर एक उसमें वीडियोस में ब्रेन बूस्टर डालते हैं, तो कुछ इसमें भी ब्रेन बूस्टर्स हैं। तो आइए हम थोड़ा सा पहले ब्रेन बूस्टर कर लेते हैं। पहला है आपका question, the earth is tilted on its axis by, जो अर्थ है हमारी अपनी axis पे कितने डिग्री झुकी हुई है। पहला ऑप्शन है twenty three and half degree यानी साढ़े तेईस डिग्री, बी है sixty six and half degree यानी साढ़े छियासठ डिग्री, सी है sixty twenty six and half degree यानी साढ़े छब्बीस डिग्री, डी है option ninety and half degree यानी साढ़े नब्बे डिग्री के आसपास झुकी हुई है। ये आप आंसर दीजिएगा। ये सारे क्वेश्चंस उसी में से हैं जो अभी हमने पढ़े हैं, आप उसे अच्छे से वीडियो को देखिएगा तो आप एकदम आंसर इसको दे पाएंगे।
क्वेश्चन सेकंड आता है, what is the movement of the earth around the sun in a fix path called. Sun उस मूवमेंट को क्या कहेंगे जब अर्थ सन के चक्कर लगाता है फिक्स पाथ में, सॉरी अर्थ जो है सन के चक्कर लगाता है फिक्स पाथ में, उसको क्या बोलेंगे? सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन यानी कि प्रकाश वृत्त, रेवोल्यूशन यानी परिक्रमण, रोटेशन यानी परिभ्रमण, या इनमें से कुछ भी नहीं option. Question 3, the circle on the globe which divide day and night is called. उस सर्कल को क्या बोलेंगे जो ग्लोब पे डे और नाइट को डिवाइड करता है? Circle of illumination answer A, option B orbital plane, option C artificial line, या option D imaginary line. Question number fourth, season occur due to which of the following reason. जो हमारा सीजन है वो किसके कारण आता है और किसके कारण होता है? ऑप्शन ए है tropic of Capricorn receive direct rays of the sun. Tropic of जो कैप्रिकॉर्न है वो डायरेक्ट रेज सन की रेज रिसीव करता है जो साढ़े तेईस डिग्री साउथ पे पड़ती हैं, वर्टिकली पड़ती हैं। Option B revolution of the earth यानी परिक्रमण, अर्थ का परिक्रमण और जो axis है अपने ही एक्स पे झुका हुआ है, सेम डायरेक्शन में है, इसके कारण। या फिर option C circle of illumination cause due to rotation of the earth around its axis, या फिर सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन इसकी वजह से होता है, रोटेशन जो अर्थ का है अपने ही axis पे है इसके कारण होता है। या option D axis of the earth make an angle 66, या अर्थ axis जो है वो अर्थ पे एक साढ़े छियासठ डिग्री का एंगल बनाता है अपने ऑर्बिटल प्लेन के साथ। क्वेश्चन नंबर 5 है, question number 5, which of the following define earth day. इनमें से अर्थ डे किसको बोलेंगे? ऑप्शन ए है the distance between the longitude, जो दो लॉन्जिट्यूड के बीच का डिफरेंसेस है उसको बोलेंगे, डिस्टेंस है उसको बोलेंगे। या option B the period of one rotation of earth around its axis, या फिर एक रोटेशन अर्थ का अपने ही axis पे उसको बोलेंगे। C the day on which the day and night are equal all over the earth, या फिर उस सिचुएशन को बोलेंगे जब दिन एक सम, आज के दिन या किसी भी दिन दिन और रात equal होंगे, यानी 12 घंटे का दिन 12 घंटे का रात। या D option the motion of the earth around the sun in its orbit, earth का जो मोशन है सन के इन इट्स ऑर्बिट उसके कारण, मोशन ओ सॉरी जो अर्थ का मोशन है अराउंड ऑर्बिट सन के ऑर्बिट उसके कारण। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे, what is the angle of inclination of earth axis with its orbital plane. Angle of inclination क्या होगा अर्थ axis का अपने ही ऑर्बिटल प्लेन पे? A twenty three and half degree यानी साढ़े तेईस डिग्री, बी नाइनटी डिग्री यानी नब्बे डिग्री, सी फोर्टी फाइव डिग्री यानी पैंतालीस डिग्री, डी साढ़े छियासठ डिग्री और sixty six and half degree. The earth move on its axis, earth जो है अपने ही axis पे कैसे मूव करती है? वेस्ट टू ईस्ट यानी पश्चिम से पूरब, नॉर्थ टू साउथ यानी उत्तर से दक्षिण, या फिर ईस्ट टू वेस्ट यानी पूरब से पश्चिम की ओर, और ऑप्शन डी है साउथ टू नॉर्थ यानी दक्षिण से उत्तर की ओर। Question number 8, the path of a planet around the sun is called its. जो पाथ है प्लेनेट, जो प्लेनेट है अराउंड द सन जो पाथ करते हैं उसको क्या बोलते हैं? रेवोल्यूशन बोलेंगे, ऑप्शन ए। बी है रोटेशन, ऑप्शन सी ऑर्बिट या D option spin. Question number 9, when day and night are equal time the sun rays fall straight at. जब दिन और रात equal होंगे तो सन की जो रेज है, सन की जो किरणें हैं वो कहां पे पड़ेंगी? डायरेक्ट नॉर्थ पोल पे यानी उत्तरी ध्रुव पे, Equator भूमध्य रेखा पे, या फिर ऑप्शन सी है साउथ पोल यानी दक्षिणी ध्रुव पे, या फिर tropic of Cancer या ट्रॉप कर्क रेखा पर। क्वेश्चन नंबर अब आते हैं हम टेंथ पे। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखने के क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या है? The circle of illumination is, the circle of illumination यानी प्रकाश वृत्त क्या है? Circle that divide the globe into two part, globe को जो दो पार्ट में डिवाइड करता है क्या वह है? या option B circle that divide the day from night on the globe, या वो सर्कल जो दिन और रात को ग्लोब पर डिवाइड करता है, या position of earth on equinox when day and night are equal, या फिर उस पोजीशन को कहेंगे अर्थ की इक्विनॉक्स जब होता है यानी दिन equal और रात equal होती है, या position of sun on a particular meridian at 12 o'clock in noon, या उसको कहेंगे जब सन एक पर्टिकुलर मेरिडियन यानी 12 ओ क्लॉक पे पड़ रहा है। Question number 11, effect of revolution of earth. Revolution के क्या इफेक्ट होते हैं अर्थ पे? क्या वो सीजन चेंज करता है ऑप्शन ए, या उसकी वजह से दिन और रात होती है, ऑप्शन सी क्या उसकी वजह से फ्लड आती है, या ऑप्शन डी उसकी वजह से अर्थक्वेक यानी भूकंप वगैरह आते हैं। Question number 12, date of spring equinox is, spring sorry spring equinox की डेट क्या होगी? ट्वेंटी फर्स्ट मार्च होगी, 21 मार्च, या बी ऑप्शन ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर यानी 22 दिसंबर, सी ऑप्शन 21 जून यानी ट्वेंटी फर्स्ट जून, और ट्वेंटी थर्ड सितंबर यानी 23 सितंबर। अब आप इसमें से बताइए कौन सा होता है। अब लास्ट क्वेश्चन बचा है हमारा जो है क्वेश्चन नंबर 13, जो क्या है, if the axis of earth were perpendicular to the plane of ecliptic then, जब हमारा axis है अर्थ का परपेंडिकुलर होगा प्लेन के एलिप्टिक के, तब क्या होगा? All part of world would have one day, हर एक पार्ट पे एक दिन रहेगा, दिन ही रहेगा यानी वर्ल्ड के हर एक पार्ट पे, या फिर हाफ ऑफ या आधा हिस्सा जो है डे रहेगा, आधा हिस्सा नाइट रहेगा। तीसरा, all part of the globe would have equal day night all time, या फिर ग्लोब पर हर एक डे equal नाइट और equal नाइट और डे का होगा हमेशा के लिए सारे साल। All part of world would have varying length of day and night, या फिर इसमें लेंथ और डे और नाइट में कुछ डिफरेंसेस रहेंगे। <clears throat> आशा करता हूं ये आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर करिएगा, इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा, इससे हमें ये पता लगेगा कि आप लोगों को हमारी ये जो वीडियोस वगैरह हैं बहुत अच्छे से समझ आ रही हैं। तो ये हमारे अंदर थोड़ा सा और आगे अच्छे से समझाने की और अच्छे से आगे ले जाने तक की कोशिश करेगा। तो आशा करता हूँ ये सब वीडियोस आपको बहुत अच्छी से समझ आई हो, और इसके दो पार्ट भी पहले भी हैं, वो भी आप जरूर देखिएगा। थैंक यू गाइज। अब हम आपको मिलते हैं आगे अगली जो वीडियोस हैं उसमें मिलते हैं।